So hello friends and welcome to a very important video. So friends, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिकॉज आज की वीडियो में मैं आपको ऑप्शन ट्रेडिंग के रिगार्डिंग एक बहुत ही बढ़िया स्कैल्पिंग ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ। तो देखिए गाइज, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो आपको दो तरीके से प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, जो कि बहुत ज़्यादा सीरियस है, इसीलिए कंसिस्टेंट बेसिस पे एक प्रॉफिटेबल बनना चैलेंज हो जाता है। क्या कहने का मतलब है, ऑप्शन ट्रेडिंग में अगर आप ट्रेड करते हैं तो अगर आपने सोचा है कि मार्केट एक पॉइंट से ऊपर जाएगा तो ऊपर जाएगा तभी प्रॉफिट होगा, अगर नीचे गया तो लॉस होगा। बट ऊपर जाने में एक ट्विस्ट है, अगर ऊपर स्लोली जाएगा तो भी आपके प्रीमियम नहीं बढ़ते हैं और आपको लॉस देखने को मिलता है। सो ऑप्शन ट्रेडिंग में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, मोमेंटम आपको चाहिए। अगर आपको प्रॉफिट बनाना है तो फास्ट मूवमेंट चाहिए आपके साइड, एक तो फास्ट मूवमेंट चाहिए, साथ में आपके साइड मूवमेंट चाहिए। तो accuracy कहीं ना कहीं खुद ही थोड़ी सी कम हो जाती है as compare to option sellers. But आज की वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया, एक बहुत ही एक्यूरेट स्ट्रैटेजी बताने वाला हूँ, जिसको अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट्स ऑप्शन ट्रेडिंग में देखने को मिलते हैं। स्ट्रैटेजी क्या है, चार्ट पे मल्टीपल एग्जांपल के साथ बताऊंगा, stop loss कहाँ लगाना है, टारगेट कहाँ लगाना है, कैसे आप स्केल अप कर सकते हैं, सभी प्लान मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो केवल देखने से फ़ायदा नहीं होगा जब तक आप उसको समझेंगे नहीं, कुछ चीज़ें नोट डाउन नहीं करेंगे। तो आई सजेस्ट कि प्लीज़ कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा एंड साथ में उसको डेली डेली आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले देखिए मैं वही चीज़ें बताता हूँ जिसमें आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो प्लीज़ वीडियो में कम से कम टेन थाउजेंड लाइक सभी लोग दो दो जन को शेयर करेंगे और आप कमेंट करके बताएंगे वीडियो के सेक्शन में कि आप स्पेसिफिक कौन सी स्ट्रैटेजी फॉलो करते हैं। जी हाँ, आप कौन सी स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी फॉलो करते हैं प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको बताऊंगा कि वो स्ट्रैटेजी आपको ऑप्शंस में हेल्प करेगी कि नहीं करेगी। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। Thank you. तो देखिए गाइस, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिग बार का मतलब क्या होता है। देखिए बार का मतलब समझिएगा कैंडल, बिग का मतलब very big candle, very big का मतलब क्या है, बहुत बड़ी कैंडल नहीं, बहुत बड़ी कैंडल नहीं। पहले इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जब तक आप ये नहीं समझेंगे तब तक आपको पूरा स्ट्रैटेजी क्लियर नहीं होने वाला है। तो देखिए बिग बार का मतलब क्या होता है, जैसे मार्केट मान लीजिए एक रेंज में चल रहा है, ठीक है, एक रेंज में मूव करता गया, ठीक, एक रेंज में कम से कम एक टाइम पास किया मार्केट ने इसमें, बट अचानक उसके बाद क्या बनती है, एक बिग बार कैंडल बनती है। बिग बार का मतलब क्या हुआ, यहीं पे बेस है, इसको समझना पड़ेगा। इन सभी जो मान लीजिए यहाँ पे दस कैंडल बनी है, तो इस सभी दस कैंडल्स का मान लीजिए अगर ओवरऑल साइज़ बीस पॉइंट का है, ठीक है, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकती है, तो इस कैंडल का साइज़, इस कैंडल का साइज़ कम से कम एक से सिक्सटी परसेंट इन सभी कैंडल्स के सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट के ऊपर होना चाहिए। मतलब इसका साइज़ कम से कम बारह से जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना फ़ायदा है, मिनिमम बारह, और जितना बड़ा होगा उतना हमारे लिए फ़ायदा है। मतलब ऑन एवरेज बेसिस सभी कैंडल्स के कंपैरिजन में बड़ी होनी चाहिए। अभी मैं आपको मल्टीपल चार्ट्स दिखाऊंगा तो आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बिग बार। यहाँ पे आपको मोमेंटम दिखाता है। देखिए मार्केट में प्रॉफिट कैसे बनता है, मार्केट अगर ऐसे चलता गया तो भाई यहाँ पे बाइंग करने में बहुत डर लगता है, ठीक है, बट मार्केट ऐसे जाके टाइम पास किया, फिर अगर बाइंग करेंगे यहाँ ब्रेकआउट करेगा एसएल यहाँ पे, तो आपको बहुत बढ़िया टारगेट्स एंड बहुत बढ़िया accuracy देखने को मिलती है। और यही मार्केट का स्ट्रेंथ है। लोग ऑल एकदम एग्जैक्ट हाई पे बाइंग करते हैं, तुरंत एसएल कट जाता है। लोग एग्जाम एकदम सेल हो जाता है मार्केट, तब सेल करते हैं और उसके बाद मार्केट रिवर्स होता है, एसएल कट जाता है। तो मार्केट गिरे, पॉज करे, एसएल मिलेगा आपको अच्छा, फिर फॉल करेगा तो बढ़िया फ़ायदा होता है। तो ये कंटेक्स्ट है, कंटेक्स्ट, कारण, logic, why you are taking the trade, ये समझना बहुत ज़रूरी है अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो। तो हो गया बिग बार। एक पैटर्न और है भाई कि सपोर्ट रेजिस्टेंस का यूज़ करना पड़ेगा एंड ट्रेंड लाइन का। क्या बोला मैंने? Support resistance trend line. Maximum लोगों को पता है क्या होता है, फिर भी समझा देता हूँ। ये जो भी कंटेक्स्ट में बात कर रहा हूँ ये आपका कितने कंटेक्स्ट में आता है, दस दिन के अंदर, ठीक है, दस से बारह दिन भी हो सकते हैं। मतलब पिछले दो दिन का भी सपोर्ट कंसिडर करना पड़ सकता है, पाँच दिन का भी करना पड़ सकता है, दस दिन बारह दिन का भी करना पड़ सकता है। Support resistance and trend line, big bar में आपको ये भी ध्यान देना पड़ेगा। तो big bar candle six pattern और सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन आपको ध्यान देनी पड़ेगी। कुछ और कंडीशन है वो भी मैं आपको चार्ट पे एग्जांपल्स के साथ समझाने जा रहा हूँ, प्लीज़ एंड प्लीज़ ध्यान से समझिएगा, ठीक है। सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का मतलब होता है एक, एक इंपॉर्टेंट प्राइस रेंज, एग्जैक्ट यही नहीं, एक इंपॉर्टेंट प्राइस हाल्ट जहाँ पे मार्केट ने एक टाइम स्पेंड किया है। क्या किया है? टाइम स्पेंड किया है। चलिए हम लोग देख, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा गाइस, ठीक है। पहले तो मैंने आपको क्लियर कट बताया कि सपोर्ट रेजिस्टेंस के बिना ट्रेडिंग नहीं होगी। टाइम फ्रेम आपको केवल फाइव मिनट यूज़ करना है। निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी में आप यूज़ कर सकते हैं। मिड कैप सेंसेक्स में मैंने ट्राई नहीं किया, बट डेफिनेटली वहाँ पे भी आपको हेल्प करेगा। अगर आपको अब कमेंट करेंगे तो उसमें भी मैं आपको चेंजेस के साथ कुछ होंगे चेंजेस तो डेफिनेटली बता दूंगा। देखिए मार्केट यहाँ पे डेफिनेटली सपोर्ट लिया है, सपोर्ट लिया है। अब ठीक है, सपोर्ट मेरे को बन गया, मैंने आपसे बोला है सपोर्ट रेजिस्टेंस हमें यूज़ करना पड़ेगा, ठीक। यहाँ पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। देखिए क्या हुआ, मार्केट यहाँ पे टाइम स्पेंड किया है, देखिए कितना बढ़िया टाइम स्पेंड किया है। कितनी देर तक किया है बॉस, कैलकुलेट करो, यहाँ से लेके यहाँ तक किया है, कितनी देर हो गई? ये हो गई आपकी दस बज के पचपन मिनट से लेके लगभग बारह बज के बीस मिनट, मतलब अच्छा खासा टाइम हो गया। कितना हो गया? लगभग आपका हो गया एक घंटे से ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो इन सभी कैंडल्स के कंपैरिजन में ये ग्रीन वाली कैंडल बहुत बड़ी बनी है। इसी कैंडल के हाई पे आपको ट्रेड लेना होगा, इसी कैंडल के लो पे आपका एसएल होगा। और देखिए आपको कितना बढ़िया टारगेट देखने को मिला है। अब देखिए दो चीज़ें आपको ध्यान देनी पड़ेंगी। यहीं पे बिग बार बनी है, अगर आप थोड़े से रिस्की है तो आपको यहीं पे ध्यान देना था, नहीं तो बिग बार एक यहाँ पे बनी है, आप यहाँ पे भी ट्रेड ले सकते थे, ठीक है। आप यहाँ पे फिफ्टी परसेंट क्वान्टिटी लेते या सॉरी थर्टी परसेंट, यहाँ पे अपनी क्वांटिटी बढ़ा लेते। अभी मल्टीपल एग्जांपल दिखाऊंगा, ठीक है। आपको बढ़िया टारगेट देखने को मिला है। सबसे इंपॉर्टेंट ट्विस्ट है यहाँ पे मार्केट को स्पेंड करना चाहिए टाइम। टाइम का मतलब क्या है? मिनिमम चार से पाँच कैंडल, पाँच कैंडल मान के चलिए, और ये जो रेंज हो निफ्टी में कम से कम तीस पॉइंट की हो। सेम चीज़ पाँच कैंडल टाइम स्पेंड करें, बैंक निफ्टी में आपकी कम से कम एट्टी पॉइंट की रेंज होनी चाहिए। ये निफ्टी की बता रहा हूँ, बैंक निफ्टी की भी आप सेम तरीके से अप्लाई कर सकते हो। बहुत बढ़िया accuracy देखने को मिलती है, मतलब आप अगर ऑप्शन ट्रेडर हैं तो इससे बढ़िया आपको कुछ चाहिए ही नहीं, ठीक है, मतलब बहुत अच्छा है। जैसे यहाँ पे अगर आप देखेंगे, ध्यान से देखिए, मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा थिक हो गया, एक सेकेंड। मार्केट यहाँ पे देखिए एक बढ़िया रैली बनाया, ठीक है, मतलब गैप अप हुआ। यहाँ पे देखिए एक रेजिस्टेंस बना, रेजिस्टेंस बना, रेजिस्टेंस बना। मार्केट ने यहाँ एक बढ़िया टाइम पास किया है, ये देखिए यहाँ पे एक बढ़िया टाइम पास किया है, ठीक, कितने परसेंट का है, ठीक है, अट्ठारह पॉइंट की रेंज है। जितनी कम रेंज होगी उतना ही फ्रस्ट्रेशन इंक्रीज होगा, उतना ही बढ़िया टारगेट्स आपको देखने को मिलेंगे। क्या बोला मैंने, जितनी कम रेंज होगी, तीस पॉइंट की मैक्सिमम रेंज है, जितनी कम होगी उतना हमारे लिए फ़ायदा है। तो ये क्लियर हो गया। अब देखिए ध्यान से यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट ने टाइम स्पेंड किया, यहाँ पे देखिए एक बिग बार कैंडल बनी, इसी के लो पे आप ट्रेड लेते, इसी का स्विंग हाई एसएल देखिए नीचे का कितना बढ़िया टारगेट मिला है। एंट्री कैसे लेंगे, अगर आप देखेंगे यहाँ पे एंट्री ली है, stop loss कितना है, stop loss आपका है केवल बीस पॉइंट का, बीस पॉइंट, पंद्रह पॉइंट, दस पॉइंट, इतना stop loss आपका चलता है। पहला टारगेट आपका होगा one is to one, second target के लिए आप stop loss को कॉस्ट टू कॉस्ट ले आइए, देन आप वन इस टू टू, या फिर आप यहाँ पे चाहते तो इस वाले रेजिस्टेंस के पास, इस वाले रेजिस्टेंस से थोड़ा सा ऊपर लगभग वन इस टू आपको बढ़िया मिलेगा ना, आप रिस्क फ्री अपॉर्चुनिटी हो गई, आपको one is to three, one is to three मिल जाएगा बहुत बढ़िया तरीके से। क्या यहाँ पे कुछ है भी, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बिग बार के साथ यहाँ पे डेफिनेटली एक रेजिस्टेंस का फॉर्मेशन है। देखिए मार्केट यहीं से फॉल किया है, तो पिछले आठ से दस दिन का मिनिमम, मतलब मैक्सिमम दो चार दिन में ही मिल जाता है, बट आपको आठ से दस दिन जाना पड़ सकता है। वो बहुत बेसिक चीज़ है, आप मुझे यूट्यूब पे लाइव ज्वाइन कर सकते हैं। मैं सुबह डेली नौ बजे से लेके शाम को तीन बजे तक आता हूँ, तो वहाँ पे भी आपको बहुत बढ़िया तरीके से लर्निंग मिलने वाली है। अब देखिए फ्रेंड्स, एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि ज़बरदस्ती के ट्रेड नहीं करने हैं। ऐसा नहीं कि आप कहीं पे भी कुछ भी ट्रेड करेंगे, गलत हो जाएगा। जैसे अगर आ, मैं आपको पहले अच्छे एग्जांपल और भी दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए मार्केट में यहाँ पे क्या है, एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, डबल बॉटम भी है, एक बहुत बढ़िया आप सपोर्ट भी बोल सकते हो। यहाँ से भी गया, यहाँ से भी गया, यहाँ से भी गया, डेफिनेटली यहाँ पे सपोर्ट बना रहा है। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक रेंज बनी है ये वाली, ठीक है, ये एक रेंज बनी। कितने पॉइंट की रेंज है सर, पूरी कैलकुलेशन पढ़िए, कितने पॉइंट की रेंज है, बीस पॉइंट की रेंज है। बीस पॉइंट की रेंज हमें चाहिए थी, बीस पॉइंट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा है, हाँ बीस पॉइंट की रेंज है। कितनी कैंडल चाहिए थी, कम से कम पाँच कैंडल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यहाँ पे बारह पंद्रह कैंडल है। जितनी ज़्यादा कैंडल्स होंगी रेंज में, जितनी छोटी रेंज होगी उतना हमारे लिए फ़ायदा है। जितनी ज़्यादा कैंडल्स जितनी छोटी रेंज, उतना ही फ़ायदा है, उतना बड़ा टारगेट देखने को मिलेगा। तीसरा सबसे बढ़िया सपोर्ट है। क्या बिग बार बनी है? रेंज के पास ही बिग बार बनती है। यहाँ पे एक बिग बार कैंडल बनी, इसी के पास आप एंट्री लेते, यहाँ पे आपका stop loss होता। बीस पॉइंट से ज़्यादा का एसएल नहीं लेना है मैक्सिमम, एक दो पॉइंट ऊपर नीचे चलता है, पंद्रह पॉइंट का एसएल है, आपको आराम से वन इस टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड मिला है। पहला टारगेट आप रखते लगभग यहाँ पे इस रेजिस्टेंस के पास, सेकंड टारगेट आप रखते हैं यहाँ पे, stop loss को ट्रेल करके देना बड़े प्रॉफिट्स के लिए, थर्ड टारगेट के लिए जा सकते हैं। कोई भी देखिए रूल आपको समझने पड़ेंगे, किसी भी प्रीमियम में अगर आपको दस परसेंट से ज़्यादा का टारगेट मिल चुका है तो उस स्ट्राइक प्राइस मतलब उस ट्रेड को आपको लॉस में नहीं काटना है। जैसे आपने मान लीजिए दो सौ रुपये का प्रीमियम लिया, वो दो सौ बीस चला गया, तो प्लीज़ उसमें कुछ प्रॉफिट बुक कीजिए। अगर बुक नहीं कर पाए हैं तो उसको लॉस में मत काटिए, कॉस्ट टू कॉस्ट काट लीजिएगा। ये कुछ रूल्स हैं जो आपको समझने पड़ेंगे, है ना। यहाँ पे फिर से देखिए आपको बिग बार का एग्जाम्पल दिखा। यहाँ पे एक डबल टॉप का फॉर्मेशन है, मार्केट यहाँ से ऊपर गया, नीचे गिरा, सपोर्ट रेजिस्टेंस का यूज़ है, रेजिस्टेंस ही है यहाँ पे, ये रेजिस्टेंस बोलेंगे इसको। मार्केट टाइम पास किया। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए मार्केट ने टाइम पास किया, यहाँ पे एक बिग बार कैंडल बनी, ट्रिपल टॉप का भी फॉर्मेशन आप बोल सकते हैं, ट्रिपल टॉप, ठीक है। बिग बार बनी, इस कैंडल बिग बार कैसे पता चले कि बिग बार है? देखिए सभी कैंडल्स के कंपैरिजन में ये सबसे बड़ी कैंडल है, है ना। ऑन एवरेज बेसिस जितनी प्रीवियस कैंडल्स है जो रेंज में चली हैं उनके कंपैरिजन में सिक्सटी परसेंट सेवेंटी परसेंट बड़ी है, ये तो हंड्रेड परसेंट सभी कैंडल्स के कंपैरिजन में बड़ी है। यहाँ पे एंट्री ली, यहाँ पे stop loss देखिए रिट्रेस किया और कितना बढ़िया टारगेट आपको देखने को मिला है। एक चीज़ और, ट्रेड कभी कभी नहीं बनता है तो ज़बरदस्ती का ट्रेड नहीं लेने का। देखिए यहाँ पे कहीं पे भी आपका ट्रेड, सॉरी, यहाँ पे कहीं पे भी आपका ट्रेड नहीं बना है तो प्लीज़ ज़बरदस्ती का ट्रेड मत लीजिए। ट्रेड नहीं बनेगा तो नहीं लेना है। हाँ, support resistance and trend line के पास लेना है, ऐसा नहीं कि बीच में ही बिग बार बन रही है कहीं पे भी बना के ले रहे हैं। जैसे आप पता चला यहीं पे ले रहे हो, यहाँ पे बिग बार बना दिए, नहीं ले सकते आप, कैसे लोगे? पहली बात तो सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं है, दूसरा क्या है रेंज कहाँ बनी है, कम से कम पाँच कैंडल की रेंज तो हो, तो बिग बार कहीं पे भी आप नहीं बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्या हुआ, मार्केट सपोर्ट बनाया, ठीक, दो तरीके से बिग बार काम करेगी। देखिए सपोर्ट सपोर्ट, यहाँ पे देखिए एक रेंज बनी है यहाँ पे, ठीक, देखिए रेंज बनी है ना, तो यहाँ से नीचे भी जा सकता है, ऊपर भी जा सकता है, ठीक। आपको बस वेट करके ट्रेड करना पड़ेगा। अब सपोर्ट है तो बहुत ज़्यादा चांसेस, कॉमन सेंस भी थोड़ा प्राइस एक्शन का लगाना पड़ता है भाई, ठीक है। अब यहाँ पे कॉमन सेंस है कि भाई सपोर्ट जब तक ब्रेक नहीं करेगा तब तक ट्रेड नहीं लेने का, ठीक। हाँ, सपोर्ट से मार्केट ऊपर जाता है तो यहाँ से देखिए हैमर बना के ऊपर गया तो यहाँ से भी ऊपर जा सकता है। मार्केट ने एक रेंज बनाई, एक बिग बार कैंडल बनाई, इसी की एंट्री, stop loss, देखिए कितना बढ़िया टारगेट आपको देखने को मिला है। अब सेम तरीका क्या होता, मार्केट यहाँ पे टाइम पास किया, यहाँ पे बिग बार बनी, मैं नहीं लेता डाउन साइड का, यहाँ पे एक और बिग बार बनती, सपोर्ट का ब्रेकडाउन हो गया, तब मैं एंट्री लेता। तो ये सब थोड़ी सी प्राइस एक्शन की चीज़ें हैं जो आपको ध्यान देनी पड़ेंगी। यहाँ पे देखिए गाइज आप, एक बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस का फॉर्मेशन है, ठीक है। मार्केट ने एक यहाँ रेंज बनाई, रेंज बनाई ना, मुझे रेंज चाहिए, क्या परसेंट वाइज मूवमेंट है उतनी, तेईस पॉइंट की मूवमेंट है, चौबीस पच्चीस पॉइंट की, तीस पॉइंट मैंने मैक्सिमम बोला है, तो तेईस चौबीस पॉइंट डेफिनेटली अंडरस्टैंडेबल है कि ले सकते हैं। यहाँ पे एक बिग बार कैंडल बनी है, इन सभी कैंडल के कंपैरिजन में बड़ी है, इसके लो पे ट्रेड स्विंग हाई एसएल देखिए कितना बढ़िया टारगेट आपको देखने को मिला। स्कैल्प करना पड़ेगा, आठ दस परसेंट का टारगेट आपको तो मैक्सिमम टाइम देखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ है क्या, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है जो डेफिनेटली सपोर्ट का काम किया है, resistance support support time pass, एक big bar candle entry stop loss, देखिए कितना बढ़िया टारगेट आपको देखने को मिला है। सेम तरीके से आप बैंक निफ्टी में भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट करके बताइए आप कौन सी स्ट्रैटेजी फॉलो करते हैं। आप मुझे लाइव मार्केट में भी ज्वाइन कर सकते हैं, डेली फ्री में लर्निंग मिलती है। Thank you so much guys for watching this video. God bless you all, bye bye, जय हिंद।